अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
भारत एक ऐसा देश है दोस्तों जहां पर सभी धर्मों के लोग जो हैं वो मिलजुल कर रहते हैं और ये भी कहना गलत नहीं है कि भाईचारे की मिसाल, भारत में जो भाईचारे की मिसाल है वो दुनिया में दी जाती है। लेकिन अब इस भाईचारे की मिसाल को चोट पहुंचाने के लिए, इस भाईचारे को खत्म करने के लिए कुछ लोग जो हैं वो लगातार कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर कुछ लोग जो हैं वो समय-समय पर हंगामा करते हैं, हिंसा भड़काते हैं और उसके बाद दोनों समुदाय के बीच जो है वो तनाव पैदा करने की कोशिश करते हैं। रामनवमी पर आपने देखा कि कई, अ, देश के कई जिलों में, कई राज्यों में जमकर हंगामा हुआ, आगजनी देखने को मिली, लगातार जो है यहाँ पर हिंसा देखने को मिली। और इसी क्रम में हरियाणा के सोनीपत में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। हरियाणा के सोनीपत में एक मस्जिद में भगवा कपड़े पहने कुछ लोग जो हैं मस्जिद में सरेआम घुसते हैं और उसके बाद मस्जिद की छत से जो है वो भगवा झंडा लहरा देते हैं। अब आप सोचिए कि इस तरह के लोग आखिरकार क्या चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भाईचारा खत्म हो जाए और दो समुदाय के बीच तनाव जो है वो पैदा हो जाए। ये हरियाणा के सोनीपत का मामला है। आपने देखा कि इससे पहले बिहार में भी, बिहार के नालंदा में भी मदरसे को आग के हवाले कर दिया गया। कुछ हिंदूवादी लोगों ने, हिंदूवादी भीड़ ने मदरसे में आग लगाई, Quran शरीफ जला दी और उसके बाद जमकर वहां पर भी हंगामा और हिंसा देखने को मिली। सोनीपत में भी यही चीजें सामने आई हैं। इस पूरे मामले का खुलासा एक सीसीटीवी फुटेज से हो रहा है। सीसीटीवी फुटेज में वो लोग जो भगवा कपड़े पहने, किसी ने भगवा झंडा ले रखा है, किसी ने भगवा गमछा पहन रखा है, किसी ने भगवा पगड़ी जो है वो सर पर बांध रखी है और उसके बाद वो एक के बाद एक कई लोग मस्जिद में घुसते हैं, भगवा झंडा जो है वो मस्जिद की छत से फहरा देते हैं। इसके बाद जय श्री राम की नारेबाजी होती है और मस्जिद के बाहर जमकर हंगामा होता है, उत्पात होता है। पूरे मामले को लेकर पुलिस कार्रवाई कर रही है। पुलिस लगातार, अ, लोगों की गिरफ्तारी कर रही है और उस पूरे मामले में शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील कर रही है। पूरा मामला आपको बताएंगे। सबसे पहले तो आप ये ट्वीट देखिए, नरगिस बानो का सोशल एक्टिविस्ट है, वो यहाँ पर एक ट्वीट करती हैं और एक सवाल पूछती हैं कि क्या भगवान राम आपको ये सब करने के लिए कहते हैं। उनका ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। लिखा है, in Sonipat Haryana people wearing saffron robes hoisted the saffron flag on the mosque. The police has started taking action, but the question is, did Lord Ram ever ask to do this? उन्होंने कहा है कि सोनीपत हरियाणा में भगवा कपड़े पहने जो हैं कुछ लोग मस्जिद में घुसते हैं, अ, जो भगवा झंडा है वो लहराते हैं। पुलिस इस पूरे मामले पर एक्शन ले रही है, लेकिन सवाल ये है कि क्या भगवान राम आपको ये सब करने की इजाज़त देते हैं? उन्होंने आपको कभी ये सब करने के लिए बोला है? दोस्तों, कोई सा भी धर्म हो, वो किसी भी धर्म को लेकर, दूसरे धर्म को लेकर अपमान करने को लेकर सीख नहीं देता है। लेकिन उसके बावजूद भी ये कुछ लोग पता नहीं कहाँ से आते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये दोनों समुदाय के बीच जो है सांप्रदायिक तनाव फैलाने की कोशिश करते हैं। आप तस्वीरें अपनी स्क्रीन पर लगातार देख रहे होंगे, आपको वीडियो दिखाते हैं। सबसे पहले तो आप वो वीडियो देखिए, वीडियो पंजाब केसरी का है। वीडियो में आपको दिखेगा एक सीसीटीवी फुटेज है।
सीसीटीवी फुटेज में आप देखेंगे कि भगवा कपड़े पहने कुछ लोग एक के बाद एक, ये दो चार लोग नहीं हैं, लोगों की जो संख्या है वो एक के बाद एक, एक के बाद एक वो मस्जिद में जो है वो घुसते रहते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर वो वीडियो देख रहे होंगे जिसमें एक के बाद एक लोग जो हैं भगवा कपड़े पहने मस्जिद के अंदर घुस रहे हैं और उसके बाद घुसने के बाद वो मस्जिद की छत पर जाते हैं और वहां से भगवा झंडा जो है फहराते हैं। वो दूसरा वीडियो भी अब अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे जिसमें कुछ लोग जो हैं मस्जिद की छत पर दिखाई देंगे आपको, भगवा झंडा वहां पर लहराते हुए आपको दिखाई देंगे। तो इस सबको लेकर सवाल ये उठता है कि क्या आपका धर्म आपको ये सब सिखाता है? नहीं, ये सिर्फ कुछ ही लोग हैं, ये पूरी कौम नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ कुछ ही लोग हैं जो सड़कों पर उतरकर उत्पात मचाते हैं, हंगामा करते हैं, मस्जिदों पर हमले करते हैं और उसके बाद दो समुदाय के बीच सांप्रदायिक तनाव फैलाने की कोशिश करते हैं। पूरे मामले पर पुलिस का क्या कहना है, पुलिस किस तरीके से एक्शन ले रही है, ये भी आपको बताते हैं। पूरे मामले का घटनाक्रम समझने के लिए एबीपी की ये खबर देखिए। खबर में लिखा है, मस्जिद पर फहराया भगवा झंडा, सोनीपत में बवाल, पुलिस ने पांच युवकों को पकड़ा, फोर्स तैनात। तो इस पूरे मामले में पांच लोगों की गिरफ्तारी की गई है। खबर में आगे लिखा है, हरियाणा के सोनीपत में रामनवमी पर कुछ लड़कों द्वारा मस्जिद में भगवा झंडा फहराने का मामला सामने आया है, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर पांच लोगों को इस पूरे मामले में गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही शहर में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। ACP law and order Vipin Kadian ने जिले के लोगों से शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील भी की है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर युवकों की पहचान कर उन्हें गिरफ्तार किया गया है। उन युवकों से पूछताछ की जा रही है। तो रामनवमी के दौरान ये सब कुछ हंगामा हुआ। आप तस्वीरें देख रहे हैं कि पहले आ, किस तरीके से ये एक के बाद एक मस्जिद में घुसते हैं, वो तस्वीरें सीसीटीवी फुटेज में सामने आ रही हैं। दूसरी तस्वीर आपको यहाँ पर दिख रही होंगी कि ये छत पर जाकर जो है भगवा झंडा लहराते हैं। तीसरी तस्वीर आपको यहाँ पर दिख रही होगी जिसमें ये आ, मस्जिद के बाहर सड़कों पर जो है हंगामा कर रहे हैं, उत्पात कर रहे हैं और उनके हाथों में जो है वो भगवा झंडे दिखाई दे सकते हैं। तो ये तमाम तस्वीरें दिखा दिखा रही हैं कि जो नफरत का बीज बोया गया था वो अब क्या परिणाम ला रहा है। जिस तरीके से लगातार मुसलमानों के खिलाफ हेट स्पीच के मामले आते हैं, उन पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती। कोर्ट लगातार इसको लेकर राज्य सरकारों को फटकार लगा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कार्रवाई नहीं की जाती। कहीं सत्ताधर के लोग जो हैं वो इसमें शामिल होते हैं हेट स्पीच मामले में और उसके बाद इस तरह के नतीजे जो हैं वो सामने आते हैं। कहीं मस्जिद पर हमले हो रहे हैं, कहीं मदरसे में तोड़फोड़ हो रही है, तो कहीं सरेआम मस्जिद में घुसकर भगवा झंडे जो हैं वो लहराए जा रहे हैं। खबर में आगे देखिए लिखा है, मुस्लिम समाज द्वारा पुलिस को दी गई सूचना में बताया गया कि रामनवमी के अवसर पर हिंदू संगठन के कार्यकर्ता द्वारा शोभा यात्रा निकाली जा रही थी। इस दौरान कुछ युवक मस्जिद में घुस गए। वहां मौजूद लोगों ने जब उनका विरोध किया तो वो धार्मिक नारे लगाने लगे। इस बीच उनमें शामिल कुछ युवकों ने मस्जिद में भगवा झंडा फहरा दिया। इसके बाद इलाके में माहौल तनावपूर्ण हो गया, जिसके देख, जिसको देखते हुए भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया। पुलिस कमिश्नर बी सतीश बालन ने पुलिस को एहतियात बरतते हुए जिले में शांति का माहौल बनाए रखने के आदेश दिए हैं। पूरे मामले में पांच लोगों की गिरफ्तारी हुई है। उनके नाम इस तरह से हैं, देखिए, मोहित खरखौदा, नवीन जसराना, रोहित सिसाना, मंजीत रोहाना और इंद्रजीत रोहाना को गिरफ्तार किया गया है। इन्हें न्यायिक हिरासत में भेजने के लिए कोर्ट में पेश किया जाएगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिरकार इस तरह की घटना कब बंद होगी? ये जय श्री राम के नारे लगा के, धार्मिक नारे लगा करके इस तरह की चीजें करते हैं, तो क्या इनके धर्म ने इस तरह की इजाजत इन्हें दी है?
ये सवाल खड़ा होता है। इसी के साथ आपको बता दें कि उन नफरती लोगों पर करारा तमाचा मारते हुए, अ, जहां पर भगवा झंडा फहराया गया था उसको लेकर धार्मिक स्थल पर कई क्षेत्रों के लोग पहुंचे और वहां पर भाईचारे को बनाए रखने की जो है अपील की गई। खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, लिखा है भगवा झंडा फहराने के मामले में धार्मिक स्थल पहुंचे क्षेत्र के लोग। यहाँ पर आगे खबर में देखिए लिखा है, रामनवमी के दिन खरखौदा के समुदाय विशेष के धार्मिक स्थल पर भगवा झंडा फहराने के मामले में बीच रविवार को क्षेत्र के कुछ लोग धार्मिक स्थल पहुंच गए और समुदाय विशेष के लोगों से बातचीत की। इस दौरान दोनों धर्मों के लोगों ने कहा कि वो सामाजिक भाईचारे को पहले की तरह कायम रखेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ लोग चाहे कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन भाईचारे को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। दो समुदाय के बीच में तनाव पैदा करने की लाख कोशिशें करते हैं लेकिन उसके बावजूद भी भाईचारा जो है वो पहले ही की तरह, पहले की ही तरह कायम है। आप इस खबर को लेकर जिस तरीके से, अ, bhagwadhari गुंडों ने मस्जिद में घुसकर, अ, भगवा झंडा फहराया है उसको लेकर क्या सोचते हैं, क्या प्रतिक्रिया रखते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।